सर्दियाँ चल रही है तो बाज़ार में बहुत ही बढ़िया ताज़े और फ्रेश मटर आ रहे हैं। तो चलिए आज हम आलू मटर की बहुत ही लाजवाब और ज़बरदस्त टेस्टी रेसिपी बनाएँगे। और हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल पर फिर से स्वागत है। तो आज हम आलू मटर की रेसिपी बनाने के लिए
यहाँ मैंने दो ताज़े आलू ली हूँ, एक मीडियम साइज़ का प्याज और दो छोटे टमाटर लेंगे और एक कटोरी मटर का लेंगे।
इस रेसिपी को आप ताज़े आलू से बनाएँ और भी ज़्यादा टेस्टी और लाजवाब लगेगी। बड़े साइज़ के ताज़े और फ्रेश आलू ली हूँ और हम इसे इस तरीके से चार टुकड़ों में काट लेंगे और सेम तरीके से हम दूसरे आलू को भी बड़े बड़े टुकड़ों में ही काटेंगे। और आप देख सकते हैं मैंने आलू कट कर ली हूँ और अब हम प्याज को इस तरीके से बिल्कुल बारीक कट कर लेंगे। इस तरीके से आप प्याज काटेंगे तो प्याज आपकी इजीली और इंस्टेंट बारीक कट जाएगी और आपको प्याज को कुक करने में भी बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगी। और इस तरीके से यहाँ मैंने प्याज को भी अच्छे से कट कर ली हूँ और टमाटर को भी हम धो लेंगे और इसे भी सेम तरीके से बिल्कुल बड़े बड़े टुकड़ों में हम रफली कट कर लेंगे। इस रेसिपी को बनाने के लिए आपको मिनिमम 10 मिनट लगेंगे और 10 मिनट में आप इस रेसिपी को ईज़िली बना लेंगे। और ये देखिए यहाँ मैंने टमाटर को भी अच्छे से बड़े टुकड़ों में कट कर ली हूँ। तो चलिए फटाफट से रेसिपी बनाते। हम एक कुकर लेंगे, गैस ऑन करेंगे और हाई फ्लेम पे कुकर को गर्म होने देंगे। और अब हम इसमें दो चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। इस रेसिपी को आप किसी भी कुकिंग ऑयल से बना सकते हैं। और अब हम इसमें दो से तीन सूखी लाल मिर्च ऐड करेंगे, हाफ टी स्पून जीरा डालेंगे। जीरे की जगह आप मस्टर्ड सीड्स या राई के दाने भी डाल सकते हैं। और अब हम इन सभी इंग्रेडिएंट को अच्छे से क्रैक होने देंगे और हम इसमें एक चुटकी हींग डालेंगे क्योंकि हम इसमें फ्रेश मटर का यूज़ करेंगे। और यहाँ मैंने इसमें दालचीनी, लौंग, इलायची, कुछ खड़े गरम मसाले ऐड किए हूँ। इस टाइम पे मेरा कैमरा ऑफ था। मैंने एक छोटी इलायची, दो से तीन टुकड़े दालचीनी के और दो से तीन लौंग और दो तीन काली मिर्च ऐड की हूँ। और आप देख सकते हैं सारे मसाले अच्छे से ऑयल में क्रैक हो गए। हम इसमें कटी हुई प्याज ऐड करेंगे और हाई फ्लेम पे ही प्याज को हम चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे और प्याज हमारे जल्दी भुनेंगे। इसके लिए हम इसमें हाफ टी स्पून या आधे चम्मच स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे और इन सभी को फिर से हम अच्छे से मिलाते हुए भून लेंगे। और एक मिनट हो गए हैं, आप देख सकते हैं प्याज हमारा अच्छे से कैरमलाइज हो गई है। और अब हम इसमें बड़े टुकड़ों में कटे हुए आलू डालेंगे। आलू डाल करके भी हम इसे हाई फ्लेम पे 20 से 25 सेकंड के लिए भून लेंगे और इसे इस तरीके से फ्राई होने देंगे जिससे आलू का फ्लेवर और ज़्यादा बढ़ जाएगी। और आप देख सकते हैं आलू भी हमारे बहुत अच्छे से फ्राई हो गए। हम इसमें half teaspoon ginger garlic paste डालेंगे और इसे फिर से एक बार अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। आप अगर अदरक या लहसुन नहीं खाते हैं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और अब हम इसमें फ्रेश छिले हुए मटर डालेंगे। मटर डालकर हम इसे हाई फ्लेम पे ही 20 से 25 सेकंड के लिए फिर से अच्छे से भून लेंगे, जिससे मटर भी हमारे जल्दी भुन जाएँगे और इसका कच्चापन भी ख़त्म हो जाएगा।
इसमें
इसमें बारीक कटे हुए टमाटर डालेंगे। टमाटर डालकर हम इसे भी अच्छे से सारे इंग्रेडिएंट के साथ मिक्स कर लेंगे और हम इसे अच्छे से चलाएँगे, जिससे तले में हमारा एक भी इंग्रेडिएंट लगेगा नहीं। और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। हम इसमें एक चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। धनिया पाउडर से इसमें बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है, तो आप इसमें धनिया पाउडर अच्छे से डालें। और अब हम इसमें एक चौथाई चम्मच तीखे के लिए लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे और तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं और तीखे के लिए आप इसमें हरी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। और अब हम इन सभी इंग्रेडिएंट को मीडियम फ्लेम पे ही अच्छे से चलाते हुए भून लेंगे। और अगर आपको लगे कि आपका मसाले जल रहे हैं तो आप इसमें दो से तीन चम्मच पानी भी डाल सकते हैं। तो यहाँ मैं इसमें दो से चार चम्मच पानी डालूँगी और गैस का फ्लेम एक बार फिर से हाई कर लेंगे और 20 से 25 सेकंड के लिए हाई फ्लेम पे पानी डालकर हम मसालों के साथ आलू को अच्छे से भून लेंगे। और आप देख सकते हैं मसाले हमारे बहुत अच्छे से भुन गए हैं और इस टाइम पे हम इसे और अच्छे से एक मिनट के लिए मिक्स करते हुए भूनेंगे, जिससे इसका फ्लेवर और भी ज़्यादा लाजवाब हो जाएगा। इसे आप और भी ज़्यादा चटपटा बनाने के लिए इसमें आमचूर पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो आप दो और टमाटर ऐड करें, इससे ज़्यादा इसमें खटास और चटपटा इसका फ्लेवर होगा। और आप देख सकते हैं आलू हमारे मसालों के साथ अच्छे से भुन गए हैं और मटर भी काफ़ी अच्छे से पक गए हैं। तो अब हम इसमें दो छोटी कटोरी पानी ऐड करेंगे। पानी आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं कि आपको ज़्यादा थिक ग्रेवी चाहिए या ज़्यादा लिक्विड ही चाहिए। हम अभी इसमें दो कटोरी पानी डालकर गैस का फ्लेम हाई रखेंगे और हाई फ्लेम पे हम पानी में अच्छा सा उबाल या बॉईल आने देंगे। और आप देख सकते हैं पानी में बॉईल आना स्टार्ट हो गई है। तो इस टाइम पे हम कुकर का ढक्कन लगाएँगे और हाई फ्लेम पे कुकर में दो विसिल आने देंगे और बाद में गैस का फ्लेम मीडियम करके इसे दो मिनट के लिए हम मीडियम फ्लेम पे पकाएँगे। और आप देख सकते हैं कुकर में दो विसिल आ गई है। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और हम कुकर को खुद से ठंडा होने देंगे। गैस का फ्लेम ऑफ करके पाँच मिनट हो गई है और आप देख सकते हैं कुकर हमारा ठंडा हो गया है। और अब हम कुकर का ढक्कन खोल लेंगे और आपको मैं अब दिखाती हूँ कि सब्जी हमारे बहुत ही बढ़िया पक गए हैं। और इस तरीके से हम आलू को चेक करेंगे, आलू भी हमारे बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं और ये अंदर तक कुक हुए हैं। तो हम इसे अच्छे से दबाते हुए मैश कर लेंगे, जिससे सब्जी हमारी बिल्कुल हलवाई स्टाइल लगेगी।
और अब यहाँ मैंने गैस का फ्लेम मीडियम रखी हूँ और अब हम इसमें सूखे गरम मसाले का पाउडर ऐड करेंगे। अगर आपको पसंद है या आपको लग रहा है डालना चाहिए तो आप इसे डालें, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और अब हम इसमें अच्छे से गरम मसाले को सब्जी में मिक्स कर लेंगे। और इस टाइम पे अगर आपको ग्रेवी थिक लग रही है तो आप इसमें पानी भी डाल सकते हैं। और अब हम इसे ढककर गरम मसाले के साथ एक मिनट के लिए पकने देंगे। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। और अब हम इसमें बारीक कटे हुए हरा धनिया ऐड करेंगे। आप चाहे तो कस्तूरी मेथी भी ऐड कर सकते हैं। और सभी इंग्रेडिएंट को धनिया पत्ती में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसे गर्मा गर्म पूड़ी के साथ सर्व करेंगे। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी और हेल्पफुल लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक शेयर करें। और इस तरीके से आप इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई करें। आपके घर के बच्चे हो या बड़े, सभी को बहुत पसंद आने वाली है। और इस सब्जी को यहाँ मैंने पूड़ी के साथ सर्व की हूँ। आप इसे रोटी, चपाती, फुलके, नान, चावल किसी के भी साथ खाएं। ये खाने में बहुत ही अमेजिंग डिलीशियस इसका फ्लेवर होता है। और आप इसे इस तरीके से आपके मेहमान आए या बच्चों का लंच बॉक्स हो, उसके लिए भी आप इसे झटपट से इस तरीके से बना सकते हैं। और आप देख सकते हैं सब्जी हमारी बहुत ही ज़्यादा लाजवाब और टेस्टी लग रही है। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें और अपना एक्सपीरियंस फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। मिलती हूँ मैं आप सभी के साथ एक और।